हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑल अबाउट Electrical Safety के बारे में। इसमें हम Electrical injuries के बारे में जानेंगे, पाथ ऑफ करंट जो बॉडी में फ्लो होता है उसके बारे में भी हम जानेंगे, electrical hazards और उसके प्रोटेक्टिव क्या मेजर्स होते हैं उसके बारे में भी हम जानेंगे, शॉक की क्या सेवरिटी होती है वो भी हम जानने वाले हैं, और इसके साथ साथ हम जानने वाले हैं कि ELCB और RCCB क्या होता है और इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो आज ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी ये बहुत ही बड़ा खतरा है, उसमें आदमी की जान भी जाती है। तो इस खतरे से बचने के लिए हमें उसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। इलेक्ट्रिसिटी क्या है, वो कैसे फंक्शन करता है, उसके हजार्स क्या है, इसके बारे में अगर हमें पता चल गया तो हम ये जो होने वाला खतरा है उसे रोक सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी यानी कि होता क्या है और वो कैसे काम करता है। इलेक्ट्रिसिटी एक फ्लो है एनर्जी का जो एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाता है। उसके लिए सोर्स ऑफ पावर की ज़रूरत होती है, खास तौर से जनरेटिंग स्टेशंस। इलेक्ट्रिसिटी में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो फ्लो करते हैं, ट्रैवल्स करते हैं थ्रू अ कंडक्टर, और वो ट्रैवल कहाँ पर करते हैं तो एक क्लोज सर्किट में ट्रैवल करते हैं। अब जानते हैं कि इलेक्ट्रिकल टर्म्स में बहुत सारे ऐसे वर्ड आते हैं जैसे कि current, circuit, resistance, conductors, grounding, insulators. तो इसका मीनिंग क्या होता है ये अब हम जानते हैं। करंट यानी कि एक इलेक्ट्रिकल मूवमेंट है जिसको एम्पियर में मेजर किया जाता है। अब देखते हैं कि सर्किट, सर्किट यानी कि ये कंप्लीट पाथ है करंट का जिसमें इलेक्ट्रिसिटी सोर्स होता है, कंडक्टर होता है और आउटपुट डिवाइस होते हैं या फिर लोड होता है, जैसे कि लैंप हो, टूल हो या फिर हीटर हो। फिर देखते हैं रेजिस्टेंस क्या है। रेजिस्टेंस यानी कि रेस्ट्रिक्शंस टू इलेक्ट्रिकल फ्लो, यानी कि इलेक्ट्रिकल फ्लो होने के लिए जो रेस्ट्रिक्शंस होती है उसे रेजिस्टेंस कहते हैं। अब देखते हैं कि कंडक्टर्स क्या है। कंडक्टर्स यानी कि उसमें से जो इलेक्ट्रिसिटी है वो फ्लो करती है एक जगह से दूसरी जगह तक। जैसे कि हम एग्जांपल लेते हैं मेटल का। मेटल जो है वो कंडक्टर्स है, उसमें से जो करंट है वो पास हो जाता है। अब देखते हैं कि ग्राउंडिंग क्या है। ग्राउंडिंग वो है कि जिससे हम कंडक्टिव कनेक्शन करते हैं अर्थ में, जिसकी वजह से कोई इलेक्ट्रिकल जो शॉक है वो ना लगे, इसके लिए हम ग्राउंडिंग करते हैं और ये जो है वो प्रोएक्टिव मेजर्स है। अब देखते हैं कि इंसुलेटर्स क्या है। इंसुलेटर्स एक ऐसा सब्सटेंस की जिसकी हाई रेजिस्टेंस कैपेसिटी है इलेक्ट्रिसिटी के लिए, जैसे कि ग्लास हो, पोर्सेलिन हो, प्लास्टिक हो, ड्राईवुड हो। इसके माध्यम से जो है वो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं करती, जो प्रिवेंट करती है इलेक्ट्रिसिटी को अनवांटेड एरिया में जाने से। अब देखते हैं कि Electrical injuries क्या है। There are two main types of electrical injuries. Electrical injuries के टोटल दो मेन टाइप्स होते हैं, एक होता है डायरेक्ट और दूसरा होता है इनडायरेक्ट। तो डायरेक्ट में क्या होता है, इलेक्ट्रिकल शॉक की वजह से इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है या फिर डेथ भी हो सकती है। और फिर है इलेक्ट्रिकल शॉक और उसके बाद आता है बर्न्स यानी कि जलना।
और दूसरा जो टाइप है वो है इनडायरेक्ट, उसमें आता है फॉल्स, मतलब electric shock लगा और electric shock लगने से आदमी को कुछ नहीं हुआ, लेकिन उस electric shock लगने से वो आदमी ऊंचाई से नीचे गिर गया, जिसके कारण मान लो उसको गंभीर चोट आई या फिर उसकी डेथ हो गई, तो वो इनडायरेक्ट आएगा। जो इलेक्ट्रिकल शॉक है वो हमें कब रिसीव होता है? जब इलेक्ट्रिकल करंट हमारे बॉडी से जब पास होता है तब हमें इलेक्ट्रिकल शॉक जो है वो रिसीव होता है। अब देखते हैं कि शॉक की सेवरिटी क्या है। तो शॉक की जो सेवरिटी है वो तीन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है। सबसे पहला है उसका पाथ, फिर है अमाउंट ऑफ करंट और थर्ड है ड्यूरेशंस। तो फर्स्ट वन है पाथ, यानी कि path of current through the body, मतलब जो electric shock लगा है वो कौन से पाथ से आपके बॉडी में जा रहा है, जैसे कि आपके हाथ से या फिर पैर से, सर से, बॉडी का जो भी पाथ है उस पाथ के ऊपर डिपेंड करता है। सेकंड है अमाउंट ऑफ करंट, यानी कि जो करंट लगा है वो कितने अमाउंट में आपके बॉडी में फ्लो कर रहा है, जैसे कि एम्पियर्स, कितने एम्पियर्स है, थर्टी एम्पियर्स है, फोर्टी एम्पियर्स है, हंड्रेड एम्पियर्स है, उसके ऊपर वो डिपेंड करता है। और थर्ड है ड्यूरेशंस, यानी कि जो शॉक लगा है और जो करंट आपके बॉडी में पास हो रहा है उसकी लगभग जो है वो ड्यूरेशंस कितनी है, इसके ऊपर शॉक की सेवरिटी डिपेंड होती है। आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि जिसका लो वोल्टेज है इसका मीनिंग ये नहीं है कि उसका हज़ार्ड लो है, उसका जो हज़ार्ड है वो ज़्यादा भी हो सकता है। वो डिपेंड करता है इन तीन चीज़ों के ऊपर कि कौन से पास से जो है वो करंट पास हो रहा है, उस करंट का जो है वो अमाउंट कितना है जो आपके बॉडी में पास हो रहा है और कितने ड्यूरेशंस तक वो पास हो रहा है। अब देखते हैं कि path of current flow in body, body के थ्रू जो करंट फ्लो होता है उसके लिए जो मोस्ट क्रिटिकल पाथ है वो है आपका हार्ट, यानी कि हार्ट के थ्रू अगर मान लो कोई करंट अगर पास हो रहा है तो उसका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है। जैसे कि contact from hand to hand, एक हैंड से अगर मान लो आपको electric shock लगा और दूसरे हैंड से भी आपको electric shock लगा तो उसके बीच में जो आपका हार्ट आता है तो उस इलेक्ट्रिकल शॉक की वजह से जो है आपका जो हार्ट है उस करंट पासिंग फ्लो में आ रहा है, तो उसका इम्पैक्ट जो है वो सबसे ज़्यादा हो जाता है। सेकंड है हैंड टू फुट, यानी कि अगर आपका हाथ ऊपर में है और वहाँ पर आपको electric shock लगा है और नीचे में भी जो है वो इलेक्ट्रिकल शॉक जो है वो फ्लो हो रहा है तो उस बीच में जो है आपका हार्ट आता है, तो उस वजह से आपके हार्ट के ऊपर जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है। और थर्ड है हेड टू फुट, यानी कि आपके सर और आपके पैरों के बीच में जो आपका हार्ट आता है उसके बीच में अगर मान लो करंट फ्लो हो रहा है तब भी आपके हार्ट के ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट हो सकता है। यानी कि पहला क्या है, contact from hand to hand, second है हैंड टू फुट और थर्ड है हेड टू फुट। अगर मान लो कांटेक्ट जो हो रहा है वो फुट टू फुट हो रहा है या फिर अदर एरियाज में जहां पर आपका हार्ट नहीं आ रहा है तो वहां पर जो है आपके ऊपर जो इम्पैक्ट होने वाला है electric shock की वजह से वो कम हो सकता है, यानी कि उसकी जो सेवरिटी है वो कम हो सकती है।
देखते हैं कि इलेक्ट्रिकल शॉक जो है वो कितने हद तक डेंजर है। अब देखिए कि जो करंट है वो 10 मिली एम्पेयर के ऊपर अगर है तो उसकी वजह से जो है वो पैरालाइज हो सकता है या फिर आपकी जो मसल्स है वो फ्रीज हो सकती है। अगर मान लो कि करंट जो है वो 75 मिली एम्पियर के ऊपर है तो क्या हो सकता है कि आपके जो हार्ट बीट्स है वो रैपिडली जो है वो पंपिंग कर सकते हैं या फिर अच्छी तरह से वो पंपिंग नहीं करेंगे और जिसकी वजह से कुछ मिनटों में ही डेथ हो सकती है जब तक आपके पास डिफिब्रिलेटर नहीं आता। डिफिब्रिलेटर तो आपको पता ही होगा, यानी कि एईडी। जब भी आपके हार्ट बीट्स या फिर आपकी जो साँसें हैं वो रुक जाती है तब आपके ऊपर एईडी अप्लाई किया जाता है, जिसकी वजह से आपके हार्ट बीट्स और आपकी जो साँसें हैं वो रिकवर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब देखते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी के हजार्ड्स क्या है और उसके प्रोटेक्टिव मेजर्स क्या है। तो हजार्ड है इनएडिक्वेट वायरिंग। अगर वायरिंग अगर अच्छी नहीं रही तो आपको electric shock लग सकता है, वो एक हजार्ड है। एक्सपोज इलेक्ट्रिकल पार्ट्स, जो भी इलेक्ट्रिकल पार्ट्स है वो अगर मान लो एक्सपोज हो चुका है तब भी वो एक हजार्ड है। वायर्स विद बैड इंसुलेशंस, जो भी वायर्स है उसका इंसुलेशंस अगर प्रॉपर नहीं है तब भी आपको electric shock लग सकता है। Ungrounded electrical system and tools, यानी कि जो भी इलेक्ट्रिकल सिस्टम या फिर टूल्स आप यूज़ कर रहे हो वो अगर मान लो अनग्राउंडेड है वो भी एक हजार्ड है। ओवरलोडेड सर्किट्स, जो भी सर्किट्स के ऊपर आप काम कर रहे हो उसकी जो कैपेसिटी है वो मान लो 100 एम्पियर है और उसके ऊपर अगर आपने ज़्यादा लोड दे दिया तो वो ओवरलोड हो जाएगा, यानी कि ओवरलोड सर्किट हो जाएगा, वो भी एक हजार्ड है। Damage power tools and equipment, अगर आप डैमेज पावर टूल्स या फिर इक्विपमेंट का यूज़ करते हो तभी वो एक हजार्ड है। Using the wrong PPE and tools, जब भी आपको कोई इलेक्ट्रिकल सर्किट में काम करना है उसके रिगार्डिंग अगर आपने पीपीई यूज़ नहीं की या फिर आपने गलती से दूसरा टूल्स यूज़ कर लिया तब भी वो एक हजार्ड है। ओवरहेड पावर लाइंस, ऊपर में जो भी पावर लाइंस है वो भी एक हजार्ड है। हमने जो भी हजार्ड्स देखे हैं वो सब जो है हजार्ड्स वो और भी खतरनाक हो जाते हैं जब वो वेट कंडीशंस में होते हैं, यानी कि पानी के कंडीशंस में अगर वो आते हैं। इसकी वजह से जो है वो burns injury, electric shock, fire, fire and explosion, arcing, ये सारे जो है वो इलेक्ट्रिकल हजार्ड्स हैं। आइए देखते हैं कि अब इसके प्रोटेक्टिव मेजर्स क्या है। तो सबसे पहला है कि प्रॉपर ग्राउंडिंग। जब भी आप कोई इलेक्ट्रिकल सर्किट में काम कर रहे हो तो उसका आपको ग्राउंडिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। दूसरा है यूज़ जीएफसीआई, यानी कि ग्राउंड फॉल्ट सर्किट इंटरप्टर, या फिर आप ELCB का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि earth leakage circuit breaker. Use fuse and circuit breakers, जो भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस है उसमें आपको प्रॉपर जो है वो फ्यूज़ का इस्तेमाल करना है और सर्किट ब्रेकर का इस्तेमाल करना है।
गार्ड लाइव पार्ट्स, जो भी इलेक्ट्रिकल का लाइव पार्ट्स है उसको गार्ड करना बहुत ही ज़रूरी है। लॉग आउट टैग आउट, जहाँ पर भी आप लाइव वायरिंग में काम कर रहे हो तो वहाँ पर आपको लॉग आउट टैग आउट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। Proper use of flexible cords, जो भी फ्लेक्सिबल कॉर्ड्स है उसका आपको सही से इस्तेमाल करना है। क्लोज सर्किट पैनल्स, यानी कि जो भी इलेक्ट्रिकल पैनल्स है उसको क्लोज करके रखना है। अवॉइड वेट कंडीशंस, यानी कि वेट कंडीशंस में अगर मान लो आपको अगर काम करना हो उस वक्त आपको उस काम को अवॉइड करना है ताकि उस हादसे से आप बच सको। क्लोज इलेक्ट्रिक पैनल्स, जो भी इलेक्ट्रिकल पैनल्स है उसको ओपन कंडीशंस में नहीं रखना है, उसको क्लोज करके रखना है ताकि कोई भी अनऑथराइज पर्सन्स उसके साथ कांटेक्ट ना कर सके। और फिर है ट्रेनिंग, यानी कि जो भी पर्सन्स को लाइव वायरिंग में काम करना है वो बाकायदा ट्रेनिंग प्रोसेस से गुजरना है ताकि उस पर्सन्स को उस इलेक्ट्रिसिटी के बारे में पता होना चाहिए कि वो इलेक्ट्रिसिटी होता क्या है और इलेक्ट्रिसिटी की वजह से जो भी हजार्ड्स क्रिएट होते हैं उसको कैसे हैंडल करना है, उन सारी चीज़ों का उस पर्सन्स को पता होना चाहिए। वो बाकायदा आपको ट्रेनिंग में बताया जाता है कि इलेक्ट्रिसिटी क्या है, उसके हजार्ड्स क्या है और उसके प्रोटेक्टिव मेजर्स क्या है, और जब भी आप लाइव वायरिंग के साथ कांटेक्ट करते हो तब आपको उसके साथ कैसे डील करना है ताकि उसके वजह से जो होने वाले हजार्ड्स और रिस्क है उससे आप बच सको। जब भी हम इलेक्ट्रिकल की बात करते हैं तब ELCB और RCCB ये मोस्ट कंफ्यूजिंग टर्म है, तो आपको पता होना चाहिए कि ELCB और RCCB में क्या डिफरेंस है। तो चलिए देखते हैं। ELCB का फुल फॉर्म होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर और RCCB का फुल फॉर्म होता है residual current circuit breaker. RCCB जो है वो अपडेटेड वर्जन है ELCB का, और आजकल जो है वो ELCB को कम्प्लीटली रिप्लेस किया गया है RCCB से। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले कि ELCB यानी कि होता क्या है। ELCB यानी कि अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। अब वो कैसे काम करता है चलिए देखते हैं। ELCB में जो हम ग्रीन वायर कनेक्ट करते हैं उसे अर्थ कहते हैं और उसका जो अर्थ टर्मिनल है वो कनेक्टेड होता है थ्रू सेंसिटिव ब्लॉक से। तो ELCB में होता क्या है कि इनकमिंग पावर आता है, एक रेड और एक ब्लैक, यानी कि आप उसे फेज और न्यूट्रल कह सकते हैं, और उसका ही आउटगोइंग पावर होता है वही रेड और ब्लैक, यानी कि फेज और न्यूट्रल, यानी कि फेज और न्यूट्रल जो है वो इनकमिंग पावर है और उसका आउटगोइंग पावर भी है। और वो जो इनकमिंग पावर और आउटगोइंग पावर है वो कनेक्टेड होता है एक सेंसिटिव ट्रिपिंग ब्लॉक से, और वो सेंसिटिव ट्रिपिंग ब्लॉक जो है वो अर्थिंग वायर से कनेक्ट होता है। अगर मान लो जो आउटगोइंग जो रेड कलर वायर है वो एक्सीडेंटली अगर कांटेक्ट हो जाती है ग्रीन कलर वायर से, तो उसमें जो फेस का जो रेड वायर है और जो ग्रीन ग्राउंड वायर है उसमें जो करंट फ्लो हो रहा होगा वो लीकेज हो जाएगा, जिसके कारण जो ट्रिपिंग कॉइल है उसमें वोल्टेज ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा। ये जो वोल्टेज ड्रॉप है वो इनफ है वो जो ट्रिप सर्किट है उसको एक्टिवेट करने के लिए, यानी कि उस वोल्टेज ड्रॉप से जो ट्रिप सर्किट है वो एक्टिवेट हो जाएगा और फाइनली जो ELCB है वो ओपन हो जाएगी, यानी कि वो आइसोलेट हो जाएगी अपने सोर्स से।
यानी कि उस फॉल्ट से जो सोर्स है उसको वो आइसोलेट कर देगा। चलिए अब समझते हैं कि rccb का फंक्शन कैसे होता है। rccb यानी कि residual current circuit breaker. RCCB जो है वो काम करता है under the principle of core balance current transformer. तो rccb का मेन फंक्शन जो होता है वो होता है मॉनिटरिंग का। वो क्या करता है कि जो फेज वायर है और जो न्यूट्रल वायर है उसमें कितना करंट फ्लो कर रहा है उसको वो मॉनिटर करता है। खास तौर से जो लोड होता है वो कनेक्टेड होता है अक्रॉस फेज और न्यूट्रल टर्मिनल से, यानी कि rccb में जो कोर बैलेंस करंट ट्रांसफार्मर है वो मॉनिटर करता है कि फेज में और न्यूट्रल में कितना करंट है जो जा रहा है, यानी कि कितना करंट जो है वो फेज वायर में जा रहा है और कितना करंट जो है वो न्यूट्रल वायर से रिटर्न आ रहा है। मतलब ये कि अगर मान लो फेज वायर में 20 एम्पियर करंट जो है वो जा रहा है तो ऑब्वियसली है कि सेम करंट जो है यानी कि 20 एम्पियर जो करंट है वो रिटर्न आना चाहिए न्यूट्रल वायर से, यानी कि इन दोनों का जो करंट फ्लो है जो दोनों में सेम है वो हो जाएगा जीरो अपने कोर बैलेंस करंट ट्रांसफार्मर में। उस समय rccb ऑपरेट नहीं होगी उस नॉर्मल कंडीशन में। चलिए कंसीडर करते हैं कि कोई अगर मान लो फॉल्ट हो गया या फिर किसी आदमी ने जो है वो लाइव फेज वायर को टच कर लिया, जिसके कारण क्या होगा कि जो लाइव वायर है और अर्थ है इन दोनों के बीच में जो करंट फ्लो है वो लीकेज हो जाएगा। यानी कि उसमें जो एग्जिस्टिंग लोड था, जो फेज का एग्जिस्टिंग लोड था वो था 20 मिली एम्पियर। अब जब आदमी ने उस फेज को टच किया तो उसमें से जो करंट फ्लो है वो लीकेज हो गया, यानी कि उसमें जो फॉल्ट करंट है और लीकेज करंट है वो अभी बढ़ जाएगा, यानी कि अब वो हो जाएगा 30 मिली एम्पियर। लेकिन हमारा जो न्यूट्रल वायर था वो कैरी कर रहा था 20 एम्पियर। अब जब ये लोड बढ़ गया, यानी कि उसमें 10 एम्पियर जो लोड बढ़ गया है, अब वो जो लीकेज करंट है वो अनादर पाथ से जाएगा, यानी कि जो अर्थ का जो पाथ है उस पाथ से वो जाएगा। तो ये जो डिफरेंस है कि पहले 20 एम्पियर लोड था, अब वो हो गया है 30 मिली एम्पियर। तो ये जो लोड है वो rccb डिटेक्ट करेगा, यानी कि वो सेंस करेगा थ्रू सीबीसीटी, यानी कि कोर बैलेंस करंट ट्रांसफार्मर के थ्रू। तो अब जो सीबीसीटी ने जो करंट लीकेज हुआ है उसको सेंस कर लिया, तो अब वो क्या करेगा कि जो अनबैलेंस करंट है वो सेंड करेगा रिले ऑपरेटिंग कॉइल्स को, और जब वो रिले ऑपरेटिंग कॉइल्स में पहुंच जाएगा तो फाइनली जो है rccb ट्रिप हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा कि वो जो फॉल्ट है उसकी वजह से जो करंट है वो आइसोलेट हो जाएगा। तो अब आपको पता चल गया होगा कि ELCB और rccb के क्या फंक्शंस है और वो कैसा फंक्शन करता है। तो चलिए अब देखते हैं कि उन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो ELCB का फुल फॉर्म होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर और rccb का फुल फॉर्म होता है रेसिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर। और rccb का दूसरा नाम है आरसीबी, उसे हम रेसिडुअल करंट डिवाइस भी कहते हैं। तो ELCB जो है वो वोल्टेज ऑपरेटेड है और rccb जो है वो करंट ऑपरेटेड है।
तो ELCB को ये भी कह सकते हैं कि voltage operated earth leakage circuit breaker, और RCCB को हम ये भी कह सकते हैं current operated residual current circuit breaker या फिर current operated residual current device. ELCB में जो अर्थ कनेक्शन है वो अच्छे कंडीशन में होना चाहिए, तभी जाके जो ELCB है वो अच्छे से फंक्शन करेगा। और RCCB में जो है वो अच्छा अर्थ कनेक्शन अगर नहीं रहा तब भी वो अच्छे से फंक्शन करेगा, यानी कि अच्छे से काम करेगा। ELCB में क्या होता है कि जो लीकेज करंट है या फिर जो फॉल्ट करंट है वो फ्लो होना चाहिए अपने अर्थ पास से। अगर वो मान लो अर्थ पास से फ्लो नहीं होगा तो वो काम नहीं करेगा, वो ऑपरेट नहीं करेगा। और RCCB में क्या होता है कि जो करंट लीकेज है वो फ्लो होता है अर्थ की पास से, तभी वो ट्रिप करेगा, नहीं तो वो ऑपरेट नहीं करेगा। इसलिए पहले जो ELCB आती थी उसे voltage operated earth leakage circuit breaker कहते थे, और अब जो RCCB आती है उसे हम कहते हैं current operated residual current circuit breaker. तो इनमें मेन डिफरेंस क्या है वो आपको समझना है कि पहले जो ELCB आती थी उसे वोल्टेज ऑपरेटेड ELCB कहते थे, और अब जो ELCB आती है वो करंट ऑपरेटेड ELCB होती है। अब हम उसे RCCB भी कहते हैं और RCD भी कहते हैं, क्योंकि इनका फंक्शन जो है वो सेम ही होता है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा ऑल अबाउट Electrical Safety के बारे में। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।